हमको जो सेंट्रल फ्रिंज पे जो इंटेंसिटी मिल रही है वो आई नॉट मिल रही है। तो बच्चों यहाँ पे पहले तो एक अनयूजुअल बात देखो। तो अब अगर मैं इसको कंपेयर कर रहा हूँ गिवन एक्सप्रेशन के साथ, मतलब इसके बारे में बहुत कम जगहों पे बात की जाती है। मैं ये कॉन्सेप्ट पूरी तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। दो चेंजेस कर रहे हैं हमने। पहला चेंज हमने ये करा है कि स्लिट्स के प्लेन, ठीक है, इसमें काफी एस्पेक्ट्स है, देखते हैं कि इसमें हो क्या रहा है। तो उसकी जो इमेज बनेगी वो सेम लोकेशन पे ऊपर की तरफ एच वन बाई टू पे बन जाएगी। हे my dear students, मैं आपके सामने आ गया हूं aspire series का नेक्स्ट सेशन लेकर। आज के सेशन में हम wave optics के ऊपर कुछ क्वेश्चन करने वाले हैं। तो बिना कोई समय वेस्ट किए हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपको बताना चाहूंगा हमारे Vedantu's फाउंडर्स टेलीग्राम ग्रुप के बारे में। बच्चों इस क्यूआर कोड को अगर आप स्कैन कर लेते हो तो आप एक टेलीग्राम चैनल का हिस्सा बन जाओगे। उस टेलीग्राम चैनल पे Vedantu के जो फाउंडर्स हैं वो प्रेजेंट हैं और वो वहां पर रेलेवेंट, uh, कंटेंट, रेलेवेंट इंफॉर्मेशन ये सब डालते रहते हैं, जो कि आपके लिए काफी यूजफुल होगा। ठीक है, वहां पे अपकमिंग टेस्ट की इंफॉर्मेशन शेयर की जाती है, वहां पे स्टडी मटेरियल शेयर किया जाता है, जो हमारे फाउंडर्स जब वो पढ़ाया करते थे तब जो यूज किया करते थे वो मटेरियल शेयर किया जाता है, और हमारे फाउंडर्स के द्वारा दिए गए मोटिवेशनल मैसेजेस, मोटिवेशनल वीडियोस वो वहां पे पोस्ट किए जाते हैं। और बहुत बार फाउंडर्स यहाँ पर लाइव स्ट्रीमिंग भी करते हैं, तो आपको मौका मिलेगा इनसे डायरेक्टली इंटरेक्ट करने का। Vedantu में जो हाईएस्ट लेवल ऑफ अथॉरिटी है उनसे आप डायरेक्टली इंटरेक्ट कर पाएंगे अगर आप इस टेलीग्राम चैनल का हिस्सा हैं तो। तो बिना कोई देरी किए आप लोग तुरंत इस क्यूआर कोड को स्कैन करके टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लीजिए। इसके अलावा जो बच्चे JEE Advanced की तैयारी करना चाहते हैं और JEE Advanced level के क्वेश्चंस को सॉल्व करना चाहते हैं, ठीक है, चाहते हैं कि उनका जो, आ, सॉल्विंग हो वो ऐसे कंटेंट पर हो जो कि JEE Advanced level को मैच करता हो और कम से कम नंबर ऑफ क्वेश्चंस में ज्यादा से ज्यादा कॉन्सेप्ट का एक्सपोजर दे दे, उन बच्चों के लिए ये जो JEE Advanced rank accelerator booklets हैं ये बहुत ही यूजफुल है। ये बुकलेट्स वही बुकलेट्स हैं जो Eklavya के स्टूडेंट्स को सॉल्व कराया जाता है JEE Main और JEE Advanced के बीच में, और इसी कंटेंट को सॉल्व करके उन बच्चों की जो रैंक है वो काफी इंप्रूव हो जाती है। ये कंटेंट अवेलेबल है अमेजॉन पर भी और ये अवेलेबल है Vedantu स्टोर पर भी। दोनों ही, दोनों के ही लिंक इस सेशन के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप उन पर क्लिक करके इन बुक्स को परचेज कर सकते हैं। On that note let's start with today's first question. So ये क्वेश्चन कह रहा है Young's double slit experiment with light of wavelength, uh, 600 nanometer gives a central fringe, uh, of intensity I naught. तो हमको जो सेंट्रल फ्रिंज पे जो इंटेंसिटी मिल रही है वो आई नॉट मिल रही है। तो बच्चों यहाँ पे पहले तो एक अनयूजुअल बात देखो, जनरली जब आप क्वेश्चन सॉल्व करते हैं इस चैप्टर के तो आपको जो आई नॉट दी जाती है वो एक स्लिट से आने वाली लाइट की जो इंटेंसिटी है वो दी जाती है। ठीक है, तो दोनों स्लिट से अगर आई नॉट और आई not intensity आती है तो फिर जो सेंट्रल मैक्सिमा होता है वहां पर हमें इंटेंसिटी फोर आई नॉट देखने को मिलती है। यहां पर सेंट्रल मैक्सिमा की इंटेंसिटी आई नॉट दी गई है। तो ये एक छोटा सा चीज है जिसको लेकर हमें केयरफुल रहना है कि अगर सेंट्रल मैक्सिमा की इंटेंसिटी आई नॉट बताई गई है तो इसका यह मतलब हुआ कि स्लिट से आने वाली जो इंटेंसिटी है वो आई नॉट बाय फोर है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखने वाली बात है। आगे बढ़ते हैं अपन। Now one of the slits is covered by a glass plate of refraction index 1.4 and the thickness is 5 micrometer. The new intensity at the same point. तो बच्चों देखो क्वेश्चंस एक बार मैं वापस से आ, इस क्वेश्चन को नरेट कर देता हूं। मतलब इस क्वेश्चन में मुझे लगता नहीं है कि बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेशंस है, लेकिन ना इसमें केयरलेस मिस्टेक होने की बहुत बड़ी गुंजाइश है।
तो मैं एक बार चीजों को क्लैरिफाई कर देता हूँ कि क्या हो रहा है। तो ये मान लेते हैं एक स्लिट है, ये मान लेते हैं दूसरी स्लिट है। इन इंडिविजुअल स्लिट्स की जो इंटेंसिटी है वो आई नॉट बाय फोर है, तो ये बात पे ध्यान देना आप, ठीक है। और इसी वजह से सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज की इंटेंसिटी हमें आई नॉट मिल रही है। यूजुअली हम इसको आई नॉट और इसको आई नॉट लिखते हैं और यहाँ पे फोर आई नॉट लिखते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन ने हमसे कहा कि हमने एक स्लैब लगा दी है एक स्लिट के आगे, ठीक है। तो इससे ये होगा कि यहाँ पर पाथ डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा। अब कितना पाथ डिफरेंस क्रिएट होगा उसका फॉर्मूला होता है, स्लैब वाली ये जो सिचुएशन होती है इसमें जो पाथ डिफरेंस क्रिएट होता है उसको हम T into mu minus one लिखते हैं। इस फॉर्मूले का बेटर वर्जन वैसे ये है T into mu slab divided by mu surrounding, ठीक है, म्यू सराउंडिंग, जैसे सराउंडिंग में फिलहाल तो एयर है, ठीक है, माइनस वन, तो इस फॉर्मूले का बेटर वर्जन ये है। लेकिन गिवन सिचुएशन में म्यू सराउंडिंग में एयर है, एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम वन मानते हैं, तो यहाँ पे अगर मैं वन लिखूंगा तो अल्टीमेटली ऊपर वाला फॉर्मूला बन जाएगा। तो इस फॉर्मूले से हम पाथ डिफरेंस कैलकुलेट करेंगे, पाथ डिफरेंस से फेज डिफरेंस कैलकुलेट करेंगे, और फेज डिफरेंस अगर आ गया तो फिर हम, अ, मैक्सिमम इंटेंसिटी पता लगा लेंगे, ठीक है। तो कौन सा फॉर्मूला हम यूज करेंगे इंटेंसिटी का? तो बच्चों इंटेंसिटी का फॉर्मूला जो हम बुक्स में लिखते हैं, जो हम पढ़ के आते हैं, वो होता है four I naught into cos square delta phi by two. पर अगेन ध्यान देना, ये फोर आई नॉट क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? ये फोर आई नॉट रिप्रेजेंट कर रहा है सेंट्रल मैक्सिमा पे हमें जो इंटेंसिटी को देखने को मिलती है। फिलहाल इस क्वेश्चन के लिए हम यहाँ पे फोर आई नॉट ना लिखकर हम यहाँ पर सिंपली आई नॉट लिखेंगे, ठीक है। हम यहाँ पे सिंपली आई नॉट लिखेंगे। तो मुझे इस फॉर्मूले के अंदर डेल्टा फाई को सब्स्टिट्यूट कर देना है, ठीक है। डेल्टा फाई सब्स्टिट्यूट करते ही मेरा आंसर आ जाएगा। अब डेल्टा फाई यानी कि फेज डिफरेंस, ये कितना होता है? ये होता है two pi by lambda into the path difference, और पाथ डिफरेंस अभी हमने निकाला है, ठीक है। तो बस यहाँ पे वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना स्टार्ट कर देते हैं। तो two pi by lambda, lambda हमको दे रखा है सिक्स हंड्रेड नैनोमीटर, तो मैं इसको six hundred into ten raise to power minus nine लिख देता हूँ, ठीक है। सब कुछ ऐसा यूनिट्स में कर लेते हैं। डेल्टा में थिकनेस आती है, थिकनेस हमको क्वेश्चन में फाइव माइक्रोमीटर गिवन है, तो ये हो जाएगा five into ten raise to power minus six, ठीक है। उसके बाद म्यू माइनस वन, म्यू हमको वन पॉइंट फोर गिवन है, इसमें से वन को मैं डायरेक्टली माइनस करके यहाँ पे जीरो पॉइंट फोर लिख देता हूँ, तो ये हो जाएगा फेज डिफरेंस, ठीक है। तो कितनी वैल्यू आ रही है कैलकुलेट करके देख लेते हैं। तो यहाँ से देखो ये फाइव और ये पॉइंट फोर, ये दोनों मल्टीप्लाई करेंगे हम, ठीक है, तो ये टू में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर टू लिख देता हूँ इन दोनों को काट के, ठीक है। फाइव इंटू पॉइंट फोर ये टू बन गया, मैंने यहाँ पे टू लिख दिया है, ठीक है। मैं पेन का कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि मुझे पता रहे मैं क्या क्या कैंसिल आउट कर रहा हूँ। इन दोनों को कैंसिल आउट कर देते हैं, तो नीचे बचेगा ten raise to power minus three, उसमें से दो जीरो और हटा देते हैं, तो नीचे बचेगा ten raise to power minus one, यानी कि बाई टेन, ठीक है। तो ये अल्टीमेटली कितना हो गया? सो ये कैलकुलेशन करने पर we will get four pi, pen चला, four pi by four pi by six into ten raise to power minus one, which will be like forty pi by six, which is then twenty pi by three. तो इसको अब अगर मैं इस फॉर्मूले के अंदर सब्स्टिट्यूट कर देता हूं, ठीक है, तो इससे हमें मिलेगा I naught into cos of delta phi by two, तो ये बन जाएगा टेन पाई बाय थ्री का स्क्वायर, ठीक है, इस पूरे का स्क्वायर। तो हमें cos ten pi by three की वैल्यू चाहिए, तो टेन पाई बाय थ्री कौन से क्वाड्रेंट में आएगा? टेन पाई बाय थ्री का मतलब हो गया, इसको हम लिख सकते हैं three pi plus pi by three. Notice करो ये चीज टेन पाई बाय थ्री में कन्वर्ट हो जाएगी, तो थ्री पाई का मतलब one pi, two pi, three pi and then pi by three. तो ये थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर आ रहा है, थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर, और ये जो एंगल बन रहा है ये सिक्सटी डिग्री यानी कि पाई बाय थ्री बन रहा है, तो ये वाली जो वैल्यू आएगी ये माइनस हाफ आएगी, ठीक है। तो माइनस हाफ का स्क्वायर करने पर ये वैल्यू बन जाएगी आई नॉट बाय फोर, तो ये जो है हमारा आंसर बन जाएगा, ठीक है बच्चों। तो इस क्वेश्चन में खास बात केवल यही थी कि इंपॉर्टेंट बात जो थी वो यही थी कि हम इस बात का ध्यान रखें कि हम फोर आई नॉट लिखकर फॉर्मूला यूज ना करें। मतलब ये जो फॉर्मूला था यहाँ पे फोर आई नॉट लिख के अगर तुम यूज करोगे तो गड़बड़ रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो बस इतनी सी बात इस क्वेश्चन में ध्यान रखने वाली थी और आंसर आएगा आई नॉट बाय फोर, ठीक है बच्चों। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देखते हैं। ये कह रहा है in a Young's double slit experiment slits are separated by distance d and screen is at distance capital D, ठीक है, और light source of wavelength lambda is used the minimum distance from the centre point on the screen where the intensity is one fourth the maximum. तो गाइस ये भी एक स्टैंडर्ड वाईडीएससी सेटअप के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है और क्वेश्चन भी बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, ठीक है। इसके अंदर जैसे ये हमको चीजें जो इन्फॉर्मेशन दे रखी है, हमको डी बता रखा है और कैपिटल डी पर स्क्रीन है ये बता रखा है, यहाँ पे मैक्सिमम इंटेंसिटी होगी। क्वेश्चन पूछ रहा है कि यहाँ से हम मिनिमम कितना डिस्टेंस ट्रैवल करें जिससे कि इंटेंसिटी जो है ये one by fourth of the maximum हो जाए। यानी कि अगेन मैं वही फॉर्मूला यूज करूं, अगर इंटेंसिटी जो आती है उसको हम लिखते हैं four I naught, where four I naught represents the maximum intensity into cos square delta phi by two. तो सेम फॉर्मूले में हम कह रहे हैं कि मैक्सिमम की बाय फोर्थ इंटेंसिटी हमें चाहिए, तो यानी कि मैं यहाँ पे आई नॉट इंटेंसिटी लाने की बात कर रहा हूं, तो यहां से वैल्यू आ जाएगी कि cos square delta phi by two, ये जो है ये वन बाय फोर के बराबर होना चाहिए, यानी कि cos delta phi by two ये होना चाहिए प्लस माइनस हाफ के बराबर, ठीक है। तो ये प्लस और माइनस हाफ के बराबर हो सकता है, ठीक है। तो इसका क्या मतलब हुआ, प्लस माइनस हाफ का मतलब ये हुआ कि we are talking about any quadrant, ठीक है, any quadrant but the angle should be 60 degree, ठीक है। मतलब कि वी आर टॉकिंग अबाउट, मतलब कि जो जनरल सोल्यूशन बनेगा, ठीक है, कि डेल्टा फाई बाय टू ये एंगल कितना हो सकता है, ये एंगल हो सकता है n pi plus minus pi by three. तो ये जनरल सोल्यूशन बन जाएगा। तो यहां से डेल्टा फाई की वैल्यू हम two n pi plus minus two pi by three चाह रहे हैं, ठीक है। तो अगर मैं आ, सेंटर से आ, आगे बढ़ने की बात करूं, जैसे यहां पर जो फेज डिफरेंस होता है वो जीरो होता है, ठीक है। तो जब हम ऊपर जाएंगे, ठीक है, तो फेज डिफरेंस पॉजिटिव होने लगेगा, ठीक है। तो if you are looking for minimum value, ठीक है, तो जैसे मैं एन को जीरो डाल देता हूं, मैं ये कहूंगा कि मिनिमम डिस्टेंस की अगर हम बात कर रहे हैं तो डेल्टा फाई एन को जीरो डाल के यह आ जाएगा टू पाई बाय थ्री, और अब इसको हम लिख देंगे two pi by lambda into path difference. Path difference होता है डी एक्स बाई डी, तो यहां से मैं सॉल्व करूंगा, टू पाई और टू पाई कैंसिल हो जाएगा, तो जो एक्स मुझे चाहिए उसकी वैल्यू आ जाएगी टू, उसकी वैल्यू आ जाएगी टू पाई तो कैंसिल हो गया है, तो उसकी वैल्यू आ जाएगी डी Lambda by three small d. तो अब अगर मैं इसको कंपेयर कर रहा हूं गिवन एक्सप्रेशन के साथ तो एन की वैल्यू जो है वो थ्री आ जाएगी। तो देखो बच्चों ये यहां तक क्लियर है क्या? तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा दैट विल बी थ्री। ठीक है, तो ये हमने दो क्वेश्चन किए हैं, ये अभी तक हमने जो भी क्वेश्चन किए हैं ये स्टैंडर्ड वाईडीएसई सेटअप के ऊपर करे हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये स्टैंडर्ड वाईडीएसई सेटअप पर नहीं है। इनफैक्ट ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो हमें कवर करना चाहिए, मतलब इसके बारे में बहुत कम जगहों पर बात की जाती है। मैं ये कॉन्सेप्ट पूरी तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। ये क्वेश्चन कह रहा है कि एस वन एस टू दो सोर्स है और हमने सामने यहाँ पे स्क्रीन लगा दी है, तो एस वन एस टू अगर सोर्स है, इस स्क्रीन पे हमें जो फ्रिंजेस मिलेंगी उसकी शेप कैसी होगी। ठीक है, तो बच्चों इस इस क्वेश्चन को कैसे एड्रेस किया जाता है या फ्रिंजेस की शेप कैसे डिसाइड की जाती है, मैं वापस से रिपीट कर रहा हूं, ये बात कहीं नहीं समझाई जाती है। मतलब किसी भी इंस्टीट्यूट में कोई सा भी लेक्चर आप देखेंगे, यूट्यूब पे देखेंगे, कहीं पे भी देखेंगे, ये बात आपको नहीं समझाई जाएगी। मैं आपको यहाँ पर पूरी क्लैरिटी देता हूं कि फ्रिंजेस की शेप को कैसे डिसाइड किया जाता है। उसके लिए जरा हम एक ब्लैंक स्लाइड से स्टार्ट करते हैं, यहाँ से सोचते हैं। तो बच्चों यहाँ पर अगर मान लो एक पॉइंट सोर्स है, यहाँ पे अगर एक पॉइंट सोर्स है, ठीक है, और ये मान के रखो कि ये दोनों पॉइंट सोर्स स्पेस के अंदर है, मतलब मैं स्क्रीन की तो बात ही नहीं कर रहा अभी कि स्क्रीन को कहां पे लगा रखा है अपने अपन ने, ठीक है। तो दो पॉइंट सोर्स है, स्पेस की बात कर रहे हैं। स्पेस का सपोज मैंने एक पॉइंट पकड़ा और मैंने पूछा कि इस पॉइंट पे पाथ डिफरेंस कितना है, ठीक है, सपोज तो कुछ तो होगा path difference, non zero value आएगी, कुछ तो पाथ डिफरेंस होगा, ठीक है। तो जो भी पाथ डिफरेंस यहां पर है, मैं स्पेस के स्पेस के सारे उन पॉइंट्स के बारे में बात करना चाहता हूं जिन पर उतना ही पाथ डिफरेंस हो जितना इस पॉइंट पर है। जैसे इस पॉइंट का नाम जो भी पी रख देता हूं मैं, तो डेल्टा पी की जो भी वैल्यू है, ठीक है, सपोज लैम्डा बाय टू है, लैम्डा बाय थ्री है, जो भी है, ठीक है, तो इस पॉइंट पर जो भी पाथ डिफरेंस है, मैं स्पेस के वो सारे पॉइंट्स ढूंढ रहा हूं जहां पे सेम पाथ डिफरेंस मिलेगा, ठीक है, स्पेस का। तो चलो स्पेस का सबसेट पकड़ते हैं। पहले हम कहते हैं कि चलो पहले इस प्लेन पे तो ढूंढ लेते हैं, इस प्लेन पे वो सारे पॉइंट्स जिन पर ये सेम पाथ डिफरेंस आएगा, ठीक है, वो पॉइंट्स कौन से होंगे, ठीक है, जिन पर ये पाथ डिफरेंस आएगा। तो पहले हम आ, उनको ढूंढ लेते हैं, ठीक है, ऑलराइट। तो इस प्लेन पे अगर मैं सेम पाथ डिफरेंस के पॉइंट्स को ढूंढने की बात करूं या उन, उन उसका लोकस की बात करूं, are you going to say कि वो पॉइंट्स एक हाइपरबोला पे लाई करेंगे? हाइपरबोला की यही प्रॉपर्टी होती है, ठीक है, हाइपरबोला की यही प्रॉपर्टी होती है कि आ, इसके जो दोनों फोकस होते हैं, ठीक है, उससे डिफरेंस जो होता है वो कांस्टेंट होता है, मतलब कि किसी पॉइंट का यहां से जो डिस्टेंस है और यहां से जो डिस्टेंस है उनका डिफरेंस जो है वो कांस्टेंट रहता है, ठीक है। तो ये एक हाइपरबोला बन जाएगा, ठीक है। तो ये हाइपरबोला उन सारे पॉइंट्स को रिप्रेजेंट कर रहा है जहां पे पाथ डिफरेंस इसके बराबर आएगा, ये जितना भी था, ठीक है। सपोज करो ये, सपोज करो एक बार एग्जांपल के लिए लैम्डा बाय टू पकड़ लो, तो लैम्डा बाय टू वाले जितने भी पॉइंट्स थे, ठीक है, पाथ डिफरेंस वो इस प्लेन में इस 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 हाइपरबोला पे लाई करेंगे। अब मैं कह रहा हूं कि नहीं, मुझे प्लेन नहीं, मुझे तो स्पेस चाहिए, स्पेस के वो सारे पॉइंट्स बताओ जहां पे lambda by two path difference होगा। तो इस ही हाइपरबोला को इसकी एक्सिस के अबाउट अगर घुमा दिया जाए, इमेजिन करो इसको एक्सिस के अबाउट हमने रिवॉल्व करा दिया है, ठीक है, तो उससे जो सरफेस बनेगी, ठीक है, माइंड यू एक कर्व जब स्पेस के अंदर ट्रेवल करता है तो वो एक सरफेस को जन्म देता है, ठीक है। तो ये हाइपरबोला जब हमने घुमा दिया, ठीक है, तो हमें एक सरफेस मिलेगी जिस सरफेस को हम हाइपरबोलॉइड कहते हैं। तो इस हाइपरबोलॉइड सरफेस के सारे पॉइंट्स पर पाथ डिफरेंस जो होगा वो लैम्डा बाय टू हो जाएगा, ठीक है। अब ये तो बात हो गई कि ये स्पेस के वो सारे पॉइंट्स हो गए जहां पे पाथ डिफरेंस लैम्डा बाय टू है। फिगर मेरा थोड़ा सिमेट्रिकल नहीं है, बट ठीक है, फ्री हैंड से ड्राइंग कर रहे हैं, you can ignore that part. अब मैंने कहा कि नहीं, मुझे पाथ डिफरेंस जो है वो कोई और वैल्यू चाहिए, जैसे लैम्डा बाय टू नहीं, सपोज मैं कह रहा हूं कि नहीं मुझे पाथ डिफरेंस लैम्डा बाय थ्री चाहिए, ठीक है, या कोई भी और वैल्यू चाहिए, तो इसी तरह के और हाइपरबोलॉइड बनते जाएंगे क्या, मतलब कि one hyperboloid will give you a certain path difference, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट हाइपरबोलॉइड, मतलब कि अगर मैं ऐसे फैमिली की बात करूं, मतलब कि फैमिली ऑफ हाइपरबोलॉइड, मतलब कि अलग अलग पाथ डिफरेंस के करस्पॉन्डिंग अलग अलग हाइपरबोलॉइड आते चले जाएंगे। ये बात आपको समझ में आ रही है, ठीक है, बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है ये, ठीक है। तो मैं जैसे जैसे पाथ डिफरेंस की वैल्यू चेंज करता जाऊंगा मुझे अलग अलग हाइपरबोलॉइड मिलते चले जाएंगे, ये समझ में आ रहा है, ठीक है। तो ये स्पेस के उन पॉइंट्स की रिप्रेजेंटेशन है जहां पे पाथ डिफरेंस सेम है, ठीक है। तो मैंने जैसे तीन हाइपरबोलॉइड्स बना दिए। अब देखो, अब मैं सपोज यहां पे एक स्क्रीन लगाता हूं, ठीक है, इन इन हाइपरबोलॉइड्स को इमेजिन करो, इनका साइज और बड़ा इमेजिन कर लो, मैंने अलग अलग दिखाए हैं साइजेस क्योंकि ताकि तुम डिस्टिंग्विश कर पाओ कि एक कौन सा है, दूसरा कौन सा है, तीसरा कौन सा है। मैंने कलर भी अलग यूज करा है। तो सपोज हम यहां पे एक स्क्रीन लगाते हैं, तो ऐसी एक स्क्रीन इन सारे हाइपरबोलॉइड्स को कट करेगी या नहीं, और तुम सारे की बात छोड़ो, तुम किसी एक को पकड़ो भी, किसी एक हाइपरबोलॉइड को कट करेगी या नहीं, और अगर वो कट करेगी तो उस हाइपरबोलॉइड और इस स्क्रीन का जो इंटरसेक्शन है, ठीक है, वो कैसा कर्व देगा, क्या वो सर्कल कर्व दे रहा है। मतलब इमेजिन करके देखो कि अगर हमने यहाँ पे एक बड़ी स्क्रीन लगाई होती, मैं छोटी ड्रॉ छोटी कर रहा हूं, but you can imagine it to be going to infinity in all the direction, ठीक है। तो हमने अगर यहाँ पर एक इस तरह की स्क्रीन लगाई होती, ठीक है, तो ये जो अलग अलग हाइपरबोलॉइड है ये सारे कट होते, और कट होने पर ये स्क्रीन के साथ एक सर्कल को जन्म देते। तो ये जो सर्कल्स बनेंगे अलग अलग हाइपरबोलॉइड और इस स्क्रीन का जो इंटरसेक्शन है, ये इस सर्कल, इस स्क्रीन पर जो फ्रिंजेस हैं उनको रिप्रेजेंट कर रही है। फ्रिंज होता क्या है, ठीक है, fringe is the locus of points जिन पर पाथ डिफरेंस सेम हो, ठीक है। तो इस स्क्रीन के वो पॉइंट्स जिन पे सेम पाथ डिफरेंसेस मिलेंगे वो हमें सर्कुलर शेप के बनने लग जाएंगे। तो इस स्क्रीन पर जो स्क्रीन की फ्रिंज की शेप बनेगी वो सर्कुलर बनेगी। अगर हम यहां पर एक स्क्रीन लगाते, ठीक है, यहां पर अगर हम एक स्क्रीन लगाते तो उससे क्या होता, उससे ये हाइपरबोलॉइड्स, ये हाइपरबोलॉइड्स सारे कट होते और इस स्क्रीन पे हमें जिस तरह की शेप देखने को मिलती, ठीक है, मैं वो यहां पे ड्रॉ करके दिखाता हूं। तो ये मान लो स्क्रीन है अगर, ठीक है, ये मान लो स्क्रीन है अगर, तो इस स्क्रीन पे हमें जो शेप्स देखने को मिलती वो कुछ इस तरह की होती, ऐसी, फिर ऐसी, ऐसी। तो ये जो शेप्स होती ये हाइपरबोलॉइड्स होती, मतलब ये हाइपरबोलाज होती है। वो हाइपरबोलॉइड जब इस तरीके से, इस तरीके से एक स्क्रीन या एक प्लेन हाइपरबोलॉइड्स को कट करता है तो इनके इंटरसेक्शन से जो जो कर्व्स बनते हैं वो हाइपरबोलाज ही होते हैं, ठीक है। तो हम अगर यहां पे स्क्रीन लगाते तो हमें हाइपरबोलिक मिलती, जो कि एक्चुअल में होता है। वाईडीएससी सेटअप जब हम पॉइंट सोर्स के साथ करते हैं तो हमें जैसे यहाँ पे स्क्रीन लगाने का मतलब यही होगा ना, S one S two slit हो गई और ये स्क्रीन जो है वो स्लिट के प्लेन से डी डिस्टेंस पे आ गया। तो पॉइंट सोर्स के साथ जब वाईडीएससी किया जाता है तो उस केस में जो फ्रिंज की शेप होती है वो हाइपरबोलॉइड ही होती है, ठीक है।
लेकिन हम तो लीनियर लीनियर हम इसलिए लेते हैं क्योंकि हमने पॉइंट सोर्सेस की जगह हम लीनियर स्लिट्स मानते हैं, इसलिए हम जो वाईडीएससी सेटअप पढ़ते हैं उसके अंदर लीनियर स्लिट्स कहते हैं। तो इस तरीके से मतलब कि जैसे तुम्हें अगर किसी भी स्क्रीन पर, किसी भी स्क्रीन पर फ्रिंजेस की शेप को जज करना है तो तुम्हें ये हाइपरबोलॉइड्स इमेजिन करने होते हैं, और फिर तुम्हें ये देखना होता है कि वो स्क्रीन जब इन हाइपरबोलॉइड्स को कट करेगी, स्क्रीन को तुम जैसे भी रख रहे हो वो जब इन हाइपरबोलॉइड्स को कट करेगी <coughs> तो उस स्क्रीन और इन हाइपरबोलॉइड्स का इंटरसेक्शन हमें किस तरह के कर्व देगा, तो वो जो कर्व होते हैं वही हमारी फ्रिंजेस होती हैं, ठीक है। तो उनकी जो शेप आएगी वही फ्रिंजेस की शेप बन जाएगी। So with on that note I can say that the answer to this question would be circular, ठीक है, we will get circular fringes, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे इस, इस फिगर में दिखा रखा था, ठीक है, तो इसका जो आंसर होगा वो सर्कुलर फ्रिंजेस हो जाएगा। तो आई होप आपको इस क्वेश्चन से ही समझ में आ रहा है कि फ्रिंजेस की शेप को कैसे डिसाइड करना होता है, ठीक है। अब मैं आता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में एक डिफॉल्ट वाईडीएससी सेटअप दे रखा है, ठीक है, और वाईडीएससी सेटअप में हमने क्या किया है, दो चेंजेस करे हमने। पहला चेंज हमने ये करा है कि स्लिट्स के प्लेन और स्क्रीन के बीच में हमने एक लिक्विड भर दिया है, लिक्विड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कुछ म्यू नॉट दे रखा है, ठीक है, ये पहला चेंज हमने करा, ठीक है। दूसरा चेंज हमने क्या करा, हमने यहाँ पे एक स्लैब लगा दी जिसकी थिकनेस टी वन है, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन है, और हमने यहाँ पे भी एक स्लैब लगा दी जिसकी थिकनेस टी टू है और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू है। और हमने ये नोटिस करा कि ऐसा करने के बाद सेंट्रल मैक्सिमा ने अपनी जगह नहीं बदली है, सेंट्रल मैक्सिमा वहीं पर है जहां पे पहले था, इसका मतलब यहां पर ओवरऑल पाथ डिफरेंस जीरो हो गया है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन देखा जाए तो हमने जो भी फर्स्ट क्वेश्चन करा था उसमें भी सिमिलर सिचुएशन थी, एक स्लिट के सामने स्लैब लगाई थी और मैंने वहां पे बताया था कि पाथ डिफरेंस कैसे लिखते हैं उस केस में, ठीक है। तो जो जनरल फॉर्मूला होता है पाथ डिफरेंस का वो होता है thickness into refractive index of slab divided by refractive index of surrounding, ठीक है, माइनस वन, ये लिखते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के अंदर क्या हुआ होगा, दोनों तरफ से आने वाली लाइट में जो पाथ डिफरेंस आया होगा वो इक्वल आया होगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे T one into mu one by mu liquid minus one, because liquid is the surrounding, this has to be same as T two into mu two by mu liquid minus one, ठीक है। तो यहां से T one by T two ratio आएगा, तो ये आ जाएगा mu two minus mu L divided by mu one minus mu L. अब म्यू टू कितना दे रखा था वो चल के देख लेते हैं। तो म्यू टू दे रखा है टू पॉइंट वन, म्यू वन है वन पॉइंट एट और म्यू नॉट यानी कि म्यू लिक्विड है वन पॉइंट फाइव। तो यहाँ पे डेटा में सब्स्टिट्यूट कर देता हूं मैं, तो ये हो जाएगा two point one minus one point five divided by one point eight minus one point five, तो ये हो जाएगा zero point six divided by zero point three, तो टू आ जाएगा। तो ये जो रेशियो है थिकनेस इसका ये टू के बराबर है, ठीक है बच्चों। तो that is the answer for this question. अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, जो कि अगेन एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है गाइस, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है। इसमें काफी एस्पेक्ट्स से देखते हैं कि इसमें हो क्या रहा है। तो हमने क्या किया है, इसमें एक कॉन्केव मिरर को, कॉन्केव मिरर को बीच में से कट करके उसको दूर कर दिया है, ठीक है। इस तरह से इनके दोनों टुकड़ों के बीच में हमने पॉइंट फाइव मिलीमीटर का गैप क्रिएट कर दिया है। यहाँ पे एक सोर्स रखा है, डेटा गिवन है।
ठीक है, तो इस सोर्स से लाइट जाएगी, इस सोर्स से लाइट जाएगी और उसके बाद वो रिफ्लेक्ट होकर कहां से, मतलब जहां रिफ्लेक्ट होने के बाद वो स्क्रीन पे गिरेगी, तो स्क्रीन को तो ऐसा लगेगा कि जो लाइट आ रही है वो इमेज से आ रही है। ठीक है, मतलब कि स्क्रीन के लिए जो स्लिट वन होगी, स्लिट वन वो ऊपर वाले पार्ट से बनी हुई इमेज होगी। इसी तरीके से जो स्लिट टू होगी वो नीचे वाले पार्ट से बनी हुई इमेज होगी। ठीक है, तो कुछ भी करने से पहले हमें यही पता लगाना पड़ेगा कि यहाँ पे हो क्या रहा है। मतलब कि जैसे थोड़ी सी कैलकुलेशन करना स्टार्ट करते हैं, तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मतलब अभी सिचुएशन किस तरह की है, सिचुएशन कुछ इस तरह की है कि आ, एक मिनट चुप, कि ये एक कॉन्केव मिरर का टुकड़ा है, इस कॉन्केव मिरर की प्रिंसिपल एक्सिस यहां पर है, लेकिन जो सोर्स रखा हुआ है वो इससे नीचे रखा हुआ है। ठीक है, एक्चुअल में हुआ ये था कि पहले ये रेड लाइन और ये येलो लाइन कोइंसाइड कर रही थी, लेकिन हमने मिरर को तोड़ा और फिर उसको ऊपर ले गए, तो इस टुकड़े के लिए प्रिंसिपल एक्सिस तो ये हो गई। ठीक है, तो ये जो सोर्स है देखा जाए तो ये सोर्स एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे रखा हुआ है। ठीक है, और ये डिस्टेंस हमें दे रखा है 20 सेंटीमीटर। तो सबसे पहले मेरा काम है इमेज की लोकेशन को पता लगाना। ठीक है, तो इमेज की लोकेशन के लिए u की वैल्यू को मैं माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर ले लूंगा। ठीक है, जो हम रे ऑप्टिक्स में करते हैं वही काम करेंगे। Concave mirror of radius of curvature 10, तो मिरर का अगर रेडियस ऑफ कर्वेचर 10 है तो उसकी फोकल लेंथ जो है आर बाई टू यानी कि 5 सेंटीमीटर हो जाएगी। ठीक है, तो फोकल लेंथ जो है, फोकल लेंथ इसको हम लिख देंगे माइनस फाइव सेंटीमीटर। तो यहां से v मिरर फॉर्मूले को रीअरेंज करने पर v बन जाता है U F upon U minus F. इसके अंदर हम सब्सटीट्यूशन कर देते हैं, u की जगह पे माइनस ट्वेंटी डाल देंगे, f की जगह पे माइनस फाइव डाल देंगे, u माइनस एफ करेंगे तो माइनस फिफ्टीन आएगा, तो यहां से माइनस ट्वेंटी बाय थ्री आ जाएगा, माइनस ट्वेंटी बाय थ्री। ठीक है, तो अब हमें पता लग गया है कि इमेज कहां पे बन रही है। ठीक है, माइनस ट्वेंटी बाय थ्री का मतलब इमेज इस लाइन पे कहीं पे बनेगी। ठीक है, इस लाइन पे कहीं पे बनेगी, और क्योंकि रियल इमेज बन रही है, रियल ऑब्जेक्ट की रियल इमेज बन रही है, तो वो इन्वर्टेड बनेगी, यानी कि ऊपर की तरफ, क्योंकि ऑब्जेक्ट खुद उल्टा था, मतलब कि प्रिंसिपल एक्सिस से नीचे था ऑब्जेक्ट, तो इमेज जो होगी वो ऊपर चली जाएगी। तो इस इमेज को मैं I one का नाम दे देता हूं, और इसकी जो हाइट है एच वन, ये हाइट हम कैसे निकालेंगे ये भी निकाल लेते हैं। तो एच वन हाइट होगी mod v by u into height of object. Mod इसलिए क्योंकि मुझे बस लेंथ से मतलब है, मुझे पता है इमेज का साइज कैसा बन रहा है। तो ये कितना हो जाएगा v by u twenty by three divided by twenty, तो ये हो जाएगा one by three into H naught. H naught है ये वाली लेंथ, ये वाली लेंथ कितनी है, तो ये वाली लेंथ होगी point five by two. Point five by two क्यों, क्योंकि ये पूरा गैप पॉइंट फाइव था, तो ये गैप जो है ये पॉइंट फाइव का आधा हो जाएगा। ठीक है, तो इसका मतलब एच नॉट की वैल्यू है zero point two five, point five का आधा। ठीक है, तो ये एच वन की वैल्यू आ गई। अब देखो जो भी हमने यहां पर करा है, ठीक है, आ, बिल्कुल सेम चीज करके हम ये पता लगा लेंगे कि जो दूसरी इमेज बनेगी वो कहां बनेगी। जैसे दूसरे टुकड़े के लिए प्रिंसिपल एक्सिस ये वाली लाइन होगी, ये दूसरा टुकड़ा है, दूसरा टुकड़ा भी सेम लोकेशन पे इमेज क्रिएट करेगा, सेम लोकेशन मतलब इसी जगह पे इमेज क्रिएट करेगा, और वो इमेज किस तरह की क्रिएट करेगा, वो इमेज यहां पे यूं नीचे की तरफ क्रिएट करेगा, इसकी हाइट भी एच वन ही हो जाएगी। ठीक है, इसकी हाइट भी एच वन ही हो जाएगी। तो यहां पे जो इमेज बनेगी आई टू, ठीक है, तो ये I one जो है ये स्लिट 1 का काम करेगा, ये आई टू जो है ये स्लिट 2 का काम करेगा। तो दोनों स्लिट्स के बीच की जो दूरी है, यानी कि जिसको हम स्मॉल डी लिखते हैं, वो बन जाएगा एच वन, यानी कि ये डिस्टेंस प्लस 0.5 एम एम, ठीक है, 0.5 M M plus H one again, तो ये बन जाएगा two H one, two H one, H one कितना था, एच वन ये एम एम में ही था, तो एच वन था 0.25 बाई थ्री एम एम, ठीक है, प्लस 0.5 एम एम, तो ये अल्टीमेटली बन गया 0.5 एम एम को मैं अगर कॉमन निकाल लेता हूँ, one by three plus one, four by three, तो इंटू फोर बाई थ्री बन जाएगा, तो point five into four, point five into four हो जाएगा टू बाई थ्री एम एम, ठीक है। तो ये वैल्यू आ गई स्मॉल डी की, ये तो स्मॉल डी की वैल्यू आई है। अभी कैपिटल डी निकालना बाकी है। कैपिटल डी निकालने का मतलब क्या होगा, हमने ये पता लगा लिया है कि यहाँ पे एक लाइन है और इस लाइन की ये जो दूरी है, ठीक है, ये दूरी ट्वेंटी बाई थ्री है, इस दूरी पर दोनों स्लिट्स प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस हम कैपिटल डी मान सकते हैं। तो कैपिटल डी की वैल्यू कितनी हुई, कैपिटल डी की वैल्यू हो जाएगी ये लेंथ, यानी कि 100 सेंटीमीटर, ठीक है, 100 सेंटीमीटर प्लस ये लेंथ, ये लेंथ कितनी होगी, ये लेंथ है 20 माइनस ट्वेंटी बाई थ्री, यानी कि फोर्टी बाई थ्री सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा 340 बाई थ्री सेंटीमीटर। तो ये कैपिटल डी आ गया। तो कैपिटल डी मतलब अब हमें पता है ये दोनों स्लिट्स हैं, ये कैपिटल डी है, फ्रिंज विड्थ का फॉर्मूला जो होता है अब हम उसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> ये मैं पीछे चला गया, तो कैसे करेंगे फ्रिंज विड्थ का फॉर्मूला। फ्रिंज विड्थ का जो फॉर्मूला होता है, ठीक है, ये होता है डी लैम्डा बाय डी, तो डी की जगह पे आ जाएगा three forty by three into ten raise to power minus two, centimetre को मीटर में कन्वर्ट कर दिया। लैम्डा कितना दे रखा है हमें, लैम्डा क्वेश्चन में दे रखा है 2000 एंगस्ट्रॉम, तो 2000 एंगस्ट्रॉम का मतलब मैं लिख दूंगा 200 into ten raise to power minus nine, ठीक है, मतलब नैनोमीटर में कन्वर्ट कर दिया मैंने। और डी कितना था, डी हमने निकाला था टू बाई थ्री मिलीमीटर, ठीक है, तो टू बाई थ्री मिलीमीटर का मतलब ये हो जाएगा two by three into ten raise to power minus three. अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। तो इसको सॉल्व करते वक्त what I can see is कि ये 3 और ये 3 कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, इस 2 को यहाँ पे कैंसिल करके इसको 100 में कन्वर्ट कर देते हैं, तो ये माइनस टू और ये 100 ये आपस में कैंसिल हो गए, तो ये माइनस नाइन और ये माइनस थ्री, तो ये ten raise to power minus six बचा, और उसके अलावा जो नंबर बचा है वो है 340, ठीक है, वो है 340 तो मीटर्स। तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि 3.4 into ten raise to power minus four metre, ठीक है। तो देख लेते हैं कि इस तरह का ऑप्शन था कि नहीं था, ठीक है। तो 3.4 into ten raise to power minus four, B option जो है that is the correct answer. तो देखो बच्चों किस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व किया गया है, आ रहा है समझ में आपको, ठीक है। तो that was good question I believe. इसमें रे ऑप्टिक्स का भी यूज हो रहा है और wave optics का भी यूज हो रहा है, ठीक है। इसी तरह की एक सिचुएशन वापस देखो, अब यहाँ पर ये एक्चुअल में <clears throat> आ, ये क्वेश्चन तो एक्चुअली रे ऑप्टिक्स का ही है, ये wave optics का क्वेश्चन नहीं है। हाँ, पर ये जो सिचुएशन है इसको कहते हैं मतलब कि बिलेट स्प्लिट लेंस कहा जाता है, सॉरी इसको कहा जाता है, अ, फ्रेनेल्स प्रिज्म, ठीक है। तो ये क्या होता है मैं बताता हूँ। देखो इसके अंदर क्या हो रखा है, हमको एक प्रिज्म दे रखा है, ठीक है, एक प्रिज्म दे रखा है जिसका प्रिज्म एंगल जो है वो काफी स्मॉल है। प्रिज्म एंगल हमको दे रखा है 1.8 डिग्री, ठीक है। तो इस प्रिज्म से पास होने वाली जो भी लाइट होगी वो बेंड होगी, ये हमने पढ़ा हुआ है। यहाँ से पास होने वाली जो भी लाइट होगी, ठीक है, ये लाइट बेंड होके एक डिफरेंट एंगल पे जाती हुई दिखाई देती है, इसको डेल्टा कह देते हैं। और ये डेल्टा जो होता है ये होता है, अ, प्रिज्म एंगल इंटू म्यू माइनस वन के बराबर, ठीक है। तो प्रिज्म एंगल हमको दे रखा है अल्फा, तो 1.8 डिग्री इंटू म्यू माइनस वन, म्यू कितना दे रखा है, आ, म्यू क्वेश्चन में दे रखा है थ्री बाई टू, तो थ्री बाई टू माइनस वन तो ये हाफ हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया, मतलब ये जो डेल्टा आ रहा है ये आ रहा है 1.8 डिग्री बाई टू, यानी कि 0.9 डिग्री। अब डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट अगर मैं करूं तो मैं पाई बाय वन एट्टी से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो ये रेडियन में कन्वर्ट हो गया। तो कितना हुआ ये, ये हो गया पाई बाय 200 रेडियंस, ठीक है। रेडियन में हमने कन्वर्ट क्यों करा, क्योंकि देखो यहां से आने वाली जो भी लाइट है जब वो बेंड होके आएगी तो वो ऐसा लगेगा कि वो किसी और पॉइंट से आ रही है, ठीक है, और ये एंगल डेल्टा है। तो ये जो हाइट है एच वन, इस हाइट को हम लिख सकते हैं डेल्टा इंटू दिस डिस्टेंस, ठीक है, जो कि क्वेश्चन में 10 सेंटीमीटर दे रखा है। तो ये बन जाएगा। और ये करने के लिए डेल्टा जो है वो रेडियन में होना चाहिए, तो पाई बाय 200 इंटू 10 करेंगे तो पाई बाय 20 सेंटीमीटर ये एच वन आ जाएगा, ठीक है, पाई बाय 20 सेंटीमीटर एच वन आ जाएगा। इसी तरीके से जो लाइट नीचे से जाएगी वो भी डेविएट होकर किसी और पॉइंट से एस टू से आते हुए नजर आएगी, और अगेन बाय सेम कैलकुलेशन ये हाइट भी एच वन हो जाएगी। तो these two S one and S two they are behaving like two slits which are separated by distance of two H one. तो इस क्वेश्चन के लिए, इस क्वेश्चन के लिए जो स्मॉल डी की वैल्यू है वो टू एच वन हो जाती है। मतलब यहाँ पे अगर हम एक स्क्रीन लगा देते हैं तो उस स्क्रीन पे जाके interference हो जाता। अभी क्वेश्चन में लेकिन स्क्रीन की जगह कॉन्केव मिरर लगा दिया है और पूछा है कि इससे जो दो इमेजेस बनेंगी उस इमेजेस के बीच में डिस्टेंस कितना होगा। तो ये क्वेश्चन एक्चुअली रे ऑप्टिक्स में कन्वर्ट कर दिया गया है। तो अब क्वेश्चन ये है कि एक कॉन्केव मिरर है, इस कॉन्केव मिरर में एच वन हाइट पर, ठीक है, एच वन हाइट पर एक सोर्स है एस वन, और इस सोर्स की जो दूरी है वो कितनी है, 20 प्लस 10, 30 सेंटीमीटर की दूरी पे इसको रखा गया है, ठीक है, 30 सेंटीमीटर की दूरी पे इसको रखा गया है, ठीक है। और आ, इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर हमें गिवन है 20 गिवन है, तो इसकी जो फोकल लेंथ है वो माइनस टेन हो जाएगी, माइनस टेन सेंटीमीटर, ठीक है। यू की वैल्यू है माइनस थर्टी सेंटीमीटर, तो v जो आएगा U F upon U minus F करके आएगा, तो u हो जाएगा माइनस थर्टी, ठीक है, इंटू एफ, एफ हो जाएगा minus ten, U minus F करने में बचेगा माइनस ट्वेंटी, तो ये कितना हुआ, ये हो गया माइनस फिफ्टीन, ठीक है। तो माइनस फिफ्टीन का मतलब जो इमेज बन रही है, ठीक है, जो इमेज बन रही है वो यहां बनेगी और वो इन्वर्टेड होगी, ठीक है, और उसका जो साइज होगा वो एच वन बाई टू होगा, ठीक है। इसी तरीके से नीचे जो सोर्स था, ठीक है, नीचे जो सोर्स था यहाँ पे अगर मैं बना दूं एस टू, उसकी जो इमेज बनेगी वो सेम लोकेशन पे ऊपर की तरफ एच वन बाई टू पे बन जाएगी। तो ये जो दोनों इमेजेस हैं, इन दोनों इमेजेस के बीच में जो डिस्टेंस होगा वो एच वन आ जाएगा, यानी कि एच वन ही हमारा आंसर है। मतलब क्वेश्चन कह रहा है कि what is the distance between the images formed by the concave mirror due to this light, so H one is the answer. तो पाई बाय एन मिलीमीटर लिखा है और हमने कैलकुलेट करा था डिस्टेंस पाई बाय ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है, एक बार चेक कर लेते हैं, पाई बाय ट्वेंटी सेंटीमीटर था, तो सेंटीमीटर को अगर मैं मिलीमीटर में कन्वर्ट करूंगा तो यहाँ पे टेन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है, तो ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया। अब अगर मैं कंपेयर कर रहा हूँ तो एन की वैल्यू आ जा रही है two, which will be the answer, ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर है। तो समझ आ रहा है बच्चों? तो आई होप आपको ये सारे के सारे क्वेश्चन अच्छे लगे हों। इस क्वेश्चन में जो सेटअप यूज किया गया है इसको फ्रेनल बाइप्रिज्म कहते हैं इसको, ठीक है, एंड, uh, मतलब कि इसकी जगह अगर स्क्रीन लगा देंगे तो स्क्रीन पे पैटर्न आ जाएगा, ठीक है, तो उसको हम फ्रेनल बाइप्रिज्म कहते हैं। तो ऑन दैट नोट गाइस, आज का सेशन हम यहीं पर खत्म करते हैं। आई होप आप मैं जितने भी क्वेश्चन आज लेकर आया था आपको इन क्वेश्चन से कुछ सीखने को मिला और आपको फायदा होगा जो भी आपने करा है उससे। I will see you in the next session of Aspire guys, take care, bye bye.